Assalam o alaikum मेरे फ्रेंड्स, kese hain ap sab। आज मैं rubykarachifood में बहुत ही यमी से snacks की recipe लेके आई हूँ। पोटैटो फिंगर, पोटैटो फ्राइज़ तो सबने ही खाए होंगे। क्या आपने फ्राइज़ पकौड़ा खाए हैं? finger pakoda खाया है पोटैटो का? बहुत ही मज़ेदार सा लगता है, बहुत ही यमी लगता है। बच्चे तो इसको देख के ही खुश हो जाते हैं और बड़ों का भी बहुत ही फेवरेट होता है। झटपट से बन जाता है, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं होती है, बहुत ही क्रिस्पी होते हैं। चले करते हैं recipe को। सर सबसे पहले हमने बेसन का घोल तैयार करना है, जिसके लिए हमने बेसन लिया है। बेसन के बाद हमने इसमें ज़ीरा ऐड कर दिया है और हमने नमक ऐड कर दिया है, चिली पाउडर ऐड कर दिया है और हमने एक टेबल स्पून ही इसमें कॉर्नफ्लोर का ऐड कर दिया है। पानी ऐड करने के बाद इसका एक थिक सा पेस्ट बना लेना है और कोई भी गुठले इसके अंदर रहने नहीं चाहिए, इसलिए अच्छा सा स्मूथ सा इसका पेस्ट तैयार कर लेना। ये देखिए इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, कितना थिक पेस्ट है। अब हमने इसकी मिक्सिंग करने के बाद इसके अंदर फिंगर फ्राइज़ को जो हमने काट के रखे हैं उन्हें ऐड कर देना है। अच्छे से हाथों की मदद से मिक्सिंग कर लेंगे ताकि अच्छे से कोट हो जाए। जितना भी हमने पेस्ट तैयार किया है बेसन का, देखिए कितने अच्छे से कोटिंग हो गई है बेसन की फ्राई से। एक कढ़ाई में ऑयल को पहले से ही मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया था और हमने देखिए कि करके फ्राइज इसके अंदर डालना है। तो इस तरह से जो है चिपकते नहीं है एक दूसरे से, क्योंकि हमने इसमें बेसन लगाया है तो चिपकने नहीं चाहिए, बिल्कुल अलग-अलग होने चाहिए। जिस तरह से फिंगर फ्राइज़ होते हैं बिल्कुल इसी तरह से ही पकौड़ा फ्राइज़ भी तैयार होते हैं। देखिए कि करके जितने कढ़ाई में आ सकते हैं हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। मीडियम फ्लेम पे ही हमने फ्राई करने हैं, हमने बिल्कुल भी हाई नहीं करना, क्योंकि हाई कर देंगे फ्लेम को तो हमारे fingerfries pakoda जो है वो कच्चा रह जाएगा बाहर से और जल जाएगा, इसलिए अच्छा सा कलर नहीं आएगा। इसलिए हमने हमेशा मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करना चाहिए। देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी हो रहे हैं। हमने इसकी साइड चेंज कर देनी है और अलट पलट करते रहना है ताकि हर तरफ से एक जैसा कलर आए और हर तरफ से एक जैसे ही फ्राई हों। देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हमने इनको फटाफट से निकाल लेना है, वरना ये जल जाएंगे और जल जाएंगे तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे और ना ही इसका कलर अच्छा लगेगा। बहुत ही प्यारा कलर आया है माशाल्लाह से इसका। हमने निकाल लिया है ऑयल से। ये देखिए कितना प्यारे लग रहे हैं हमारे fingerfries pakoda। अब हमने दूसरा बैच भी सेम इसी तरह से ही डालना है जिस तरह हमने पहला बैच डाला था। अलग-अलग एक दूसरे से हटा के हमने डालना है ताकि एक दूसरे से चिपके नहीं, और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसको डालना है, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम कर देंगे तो ये भी जल जाएंगे। इसलिए हमेशा लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमने फ्राई करना चाहिए और पकौड़े कोई से भी हो मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करने चाहिए। और जितने आ सकते हैं कढ़ाई में हमने डाल दिए हैं एक दूसरे से हटा के ताकि चिपके नहीं। ये देखिए हमारे इतने फिंगर फ्राइज थे जो कि हमने इसमें डाल दिए हैं और थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि एक तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए एक तरफ से क्रिस्पी हो गए हैं, फ्राई हो गए हैं। तो हमने इसकी साइड को चेंज कर देना है ताकि दूसरी तरफ से भी सेम इसी तरह से ही फ्राई हो और एक जैसा ही कलर आए। बहुत ही क्रिस्पी तैयार होते हैं, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए ये बैच भी हमारा तैयार हो गया है।
हमने निकाल लिया है इसको भी फटाफट से, वरना जल जाएंगे ये। ये देखिए माशाल्लाह से इसका भी कलर सेम वैसा ही आया जिस तरह हमारे पहले वाले फिंगर फ्राइज़ तैयार हुए थे। अब हम दिखाते हैं फाइनल लुक। ये देखिए माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़ेदार से हमारे फ्राइज़ finger pakoda तैयार हुए हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, कमेंट से बताइएगा कैसे लगे हैं आपको ये fingerfries pakoda। अगर आपको fingerfries pakoda की रेसिपी अच्छी लगी, आप हमारे चैनल पर न्यू तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। दीजिए इजाज़त मुझे अगली रेसिपी तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।